वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, ये जो हमारी सीरीज चल रही है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की सीरीज़, आपके R O A R O री एग्ज़ाम जो कि आपका 22 दिसंबर 2024 को है और आपका U P P S C prelims का एग्ज़ाम जो आपका अक्टूबर में है। दोनों ही एग्ज़ाम 27 अक्टूबर की डेट आ चुकी है आपकी और 22 दिसंबर, दोनों एग्ज़ाम आपके बहुत ही नज़दीक है। तो उसी के लिए हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की सीरीज़ चला रहे हैं। ऐसे टॉपिक जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और अलग अलग सब्जेक्ट के। जैसे अभी आज की वीडियो में हम साइंस का एक टॉपिक देखेंगे, चिकित्सा से संबंधित संस्थान और उनके केंद्र देखेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे कुछ चिकित्सा से संबंधित उपकरण भी। तो दोनों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जो चीज़ें याद ना हो उसको नोट कर लें, कॉपी पेन लेकर बैठे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। सबसे पहले दिया गया है राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान, कहाँ पर है? नई दिल्ली में। सूक्ष्मजीवी प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर है? चंडीगढ़ में। राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र, कोशिका सेल का जो सेल साइंस सेंटर कहाँ पर है? पुणे में है, महाराष्ट्र के। केंद्रीय औषधि एवं सुरभि पादप संस्थान, केंद्रीय औषधि पादप संस्थान भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, औषधि के नाम से भी आ सकता है, तो लखनऊ याद रखिए। यहीं पर वनस्पति वाला भी है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग तथा नैदानिक केंद्र अभी लेटेस्ट एग्जाम में ये पूछा गया है, हैदराबाद में है। राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान देहरादून में है, ठीक है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है राष्ट्रीय पौध जीनोम अनुसंधान केंद्र, ये नई दिल्ली में है, भारत की राजधानी में। राष्ट्रीय अस्थि रोग विकलांग संस्थान कहाँ पर है? कोलकाता में है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। अगला है राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र, गुड़गांव में है, हरियाणा के। Ali Yavar Jung National Institute of Speech and Hearing Disabilities दिव्यांगजन के लिए मुंबई में है। जैव संसाधन और स्थायी विकास संस्थान कहाँ पर है? मणिपुर के इम्फाल में। राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान सिकंदराबाद में है, हैदराबाद के और तेलंगाना में। इसके बाद जीव विज्ञान संस्थान भुवनेश्वर में है, उड़ीसा के। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भी एग्जाम में पूछा गया, लखनऊ में है। राष्ट्रीय जीव विज्ञान केंद्र इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिए, बंगलुरु में है, कर्नाटक की राजधानी। राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो, ये देश की राजधानी नई दिल्ली में है। बीरबल साहनी वनस्पति विज्ञान संस्थान, ये लखनऊ में है। भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर में है, बरेली, उत्तर प्रदेश। राष्ट्रीय चिकित्सा विज्ञान अकादमी, ये नई दिल्ली में है। सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये लखनऊ में है। इसके बाद अगला है वन अनुवांशिकी एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान, ये कोयम्बटूर में है, तमिलनाडु के, और राष्ट्रीय चिकित्सा विज्ञान अकादमी नई दिल्ली में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट से हमने संस्थान और केंद्र देखे चिकित्सा से संबंधित। अगला टॉपिक है चिकित्सा के उपकरण, इसको भी देख लेते हैं। छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं एग्जाम में कि इसका संबंध किससे है। आपको जोड़ी मिलान में ये अक्सर दिया जाता है कि आपको दो तीन उपकरण दे देंगे, स्टेथोस्कोप, पेसमेकर, स्फिग्नोमैनोमीटर, और पूछेंगे इसका संबंध किससे, हृदय से, रक्तचाप से, शरीर से, संपूर्ण शरीर से, तापमान से, कुछ भी ऐसे करके चीज़ें दी जाएंगी। तो जोड़ी मिलान में अक्सर पूछा जाता है या फिर इंडिविजुअल भी पूछ सकते हैं। देखते हैं स्टेथोस्कोप, इसका यूज़ किस लिए करते हैं, हृदय गति और हृदय का स्पंदन की जो दर है उसको मापने के लिए स्टेथोस्कोप का यूज़ किया जाता है। पेसमेकर, पेसमेकर भी हृदय से संबंधित होता है। हृदय की गति अधिक हो जाने पर या फिर कम हो जाने पर इसे सामान्य अवस्था में लाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। स्फिग्मोमैनोमीटर, इसका कई बार एग्जाम में पूछा है, ब्लड प्रेशर, रक्तचाप मापने के लिए इसको यूज़ करते हैं। इसके बाद है कंप्यूटर टोमोग्राफी या फिर सिटी स्कैन, ये क्या करता है, ये संपूर्ण शरीर में किसी असामान्य या फिर विकृति का पता लगाने के लिए इसका यूज़ होता है। अगर कोई विकृति है शरीर में तो कहते हैं ना कि सिटी स्कैन करा लो पूरा उसका। इसके बाद है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ईसीजी जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है, इसका फुल फॉर्म भी अलग से पूछ सकते हैं। पीटी लेवल के जो एग्जाम होते हैं जैसे यूपी ट्रिपल एस सी पीटी या फिर one day exam railway SSC वगैरह, इसमें पूछ सकते हैं ईसीजी का फुल फॉर्म। तो ये हृदय संबंधी असामान्यताओं का पता लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम जिसको ईईजी कहा जाता है, ये मस्तिष्क की विकृतियों का पता लगाता है। तो ये मस्तिष्क, अब देखो बहुत ही मिलते जुलते से हैं ईसीजी ईईजी, लेकिन ये हृदय से संबंधित है ईसीजी और ईईजी मस्तिष्क की विकृतियों का पता लगाता है, तो याद रखना है, ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, चाहे तो नोट कर लें अलग से स्टार लगा के। इसके बाद है ऑटो एनालाइजर, ये क्या करता है, ये ग्लूकोज, यूरिया, कोलेस्ट्रॉल आदि की जांच के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, एमआरआई जिसको कहा जाता है, इसका फुल फॉर्म है। ये संपूर्ण शरीर या फिर अंगों में असामान्यता या फिर विकृति का पूर्णतः सही पता लगाने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दो छोटे छोटे से टॉपिक देखे। इसके बाद अगला टॉपिक है जीव विज्ञान की शाखाएं और उपशाखाएं, इसको भी देखते हैं। पैथोलॉजी, पैथोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं, रोगों की प्रकृति, लक्षण और कारक का। पैरासिटोलॉजी, परजीवी जीवों का अध्ययन किया जाता है। विषाणु विज्ञान में वायरोलॉजी जिसको कहते हैं, विषाणु का अध्ययन। बैक्टीरियोलॉजी में जीवाणुओं का अध्ययन। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन, ये पूछा गया एग्जाम में। इसके बाद एक होता है मिर्मेकोलॉजी, इसमें चींटियों का अध्ययन किया जाता है। मैलेकोलॉजी में मोलस्का और इनके खोलों का अध्ययन होता है। इक्थियोलॉजी, इक्थियोलॉजी में क्या करते हैं, मत्स्य की संरचना, कार्यिकी और इत्यादि का अध्ययन होता है। सर्पेटोलॉजी में सर्पों का अध्ययन होता है। हर्पेटोलॉजी में उभयचर और सरीसृपों का अध्ययन करते हैं।
आर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन करते हैं। डर्मेटोलॉजी पूछा गया है त्वचा और इसके रोगों का अध्ययन होता है। टोफोलॉजी में पोषण और पोषण की विधियों का अध्ययन होता है। टैटोलॉजी में उपार्जित लक्षणों का अध्ययन होता है। जंतु विज्ञान जूलॉजी जिसको कहते हैं, विभिन्न प्रकार के जीवित और मृत जंतुओं का विस्तृत अध्ययन करते हैं। इसके बाद है बॉटनी या फिर वनस्पति विज्ञान, इसमें पादपों का और उनके क्रियाकलापों का अध्ययन होता है। अगला दिया गया है पैलियो बायोलॉजी या फिर जीवाश्मिकी जिसको कहते हैं, इसमें जंतु और पादप के जीवाश्मों का अध्ययन होता है। पैलियोबॉटनी, इसमें पादप जीवाश्मों का अध्ययन होता है। पारिस्थितिकी विज्ञान जिसको इकोलॉजी भी कहते हैं, इसमें सजीवों और उनके चारों ओर के पर्यावरण के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। अनुवांशिकी जेनेटिक्स इसको कहते हैं, जीवों के अनुवांशिक लक्षण और इनकी वंशागति को हम इसमें स्टडी करते हैं। इसके बाद फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी में जो शरीर के विभिन्न भाग हैं उनके कार्य और कार्य विधियों का अध्ययन किया जाता है, ये फिजियोलॉजी होती है। इसके बाद पैडोलॉजी, पैडोलॉजी में मृदा और मृदा का निर्माण, मृदा के प्रकार, इनका यूज़, इनका स्टडी करते हैं। जेरेंटोलॉजी में क्या होता है, मनुष्य में जेरेंटोलॉजी में वृद्धावस्था और काल प्रभावन के सामाजिक, संज्ञानात्मक, मनोवैज्ञानिक और जैविक पहलुओं का अध्ययन करते हैं। एथोलॉजी में क्या करते हैं, मानव सहित सभी जंतुओं के व्यवहार का अध्ययन करेंगे। बायोनिक्स क्या होता है, जैविक जगत के गुणों, सिद्धांतों के प्रयोग द्वारा आधुनिक उपकरणों और अभियांत्रिक तंत्रों के निर्माण करना इसमें किया जाता है, इसी की स्टडी करते हैं। बायोनॉमिक्स, जीवधारियों और उनके वातावरण के साथ संबंध का अध्ययन होता है। मायोलॉजी में मनुष्य की पेशियों का अध्ययन होता है। मैमोलॉजी में स्तनधारी जंतुओं का अध्ययन होता है। बायोनॉमी में क्या होता है, देखो काफ़ी मिलते जुलते से शब्द हैं, बायोनॉमी बॉटनी बहुत मिलते जुलते। बायोनॉमी में जीवन के नियमों से संबंधित, बायोलॉजी मतलब जो बायोडाटा है इंसान का, उसकी, उसका अध्ययन कर रहे हैं, तो जीवन के नियमों से संबंधित अध्ययन। इसके बाद है बायोमेट्री, गणित और सांख्यिकी की तकनीकों द्वारा जीव विज्ञान का अध्ययन होता है। फ्रेनोलॉजी में क्या करते हैं, मस्तिष्क के विभिन्न भागों की क्रियाशीलता और विकारों का अध्ययन होता है। एंथ्रोलॉजी ये पूछा गया है, एंथ्रोलॉजी इसमें फूलों का अध्ययन करते हैं और एग्रोस्ट्रोलॉजी में घास से संबंधित अध्ययन किया जाता है। इसके बाद है पैलिनोलॉजी, इसमें विभिन्न प्रकार के परागकणों का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद है ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी में कैंसर और संबंधित ट्यूमर का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद है टेरेटोलॉजी, इसमें शारीरिक विकास में आने वाली असमानताओं का अध्ययन करते हैं। इसके बाद है ऑस्टियोलॉजी, इसमें अस्थियों का अध्ययन किया जाता है। फिर नेक्स्ट दिया गया है कॉन्ड्रोलॉजी, इसमें उपास्थिति से संबंधित अध्ययन होता है। सेरोलॉजी, इसमें रुधिर सीरम का वैज्ञानिक अध्ययन होता है। हेमेटोलॉजी, इसमें रुधिर का अध्ययन होता है। न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र से संबंधित है। लिथोट्रिप्सी, इसमें एक चिकित्सीय प्रक्रिया जिसमें किरणों की सहायता से गुर्दे, पित्ताशय, मूत्राशय की थैली में स्थित पथरी को तोड़कर मरीज का इलाज किया जाता है। एथिक्स, एथिक्स में नैतिक आचार और कर्तव्य का मनोवैज्ञानिक अध्ययन, इसको अभी एक सब्जेक्ट के तौर पर यूपीएससी और पीसीएस वगैरह में इंट्रोड्यूस भी किया गया है।
तो ये कुछ हमने अध्ययन पढ़ लिए जो कि इसी की शाखाएं हैं, चिकित्सा विज्ञान की शाखाएं हैं और जीव विज्ञान की उपशाखाएं। तो इसको देखा, तीनों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। वीडियो कैसा लगा जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, सबसे पहले तो कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Study For Civil Services के पेड बैचेस से जुड़ने के लिए इन नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन को फॉलो कीजिए। इसके अलावा study for civil services application पर भी हमारे कोर्सेज अवेलेबल है, एप्लीकेशन के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो तुरंत जाकर देख सकते हैं। Thank you for watching this video, thank you so much.